हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, आज टीवी सीरियल Anupama में कुछ बड़ा होने वाला है। जैसा कि मैंने आपको बताया भी था कि इस टीवी सीरियल में घरेलू हिंसा के मुद्दे पर बातचीत होगी, क्योंकि Vanraj Shah अब अधिक पर घरेलू हिंसा का केस दर्ज कराने जा रहा है, लेकिन पाखी उसे रोक लेती है, क्योंकि पाखी अपनी शादी और अपने पति अधिक को बचाने की पूरी कोशिश भी करेगी। वो सारा का सारा इल्जाम अपने सर पर ले लेगी। वहीं मौके का फायदा उठाकर अधिक भी पाखी को अपनी तरफ लाने की कोशिश करेगा। वो पाखी के सामने मगरमच्छ के आंसू बहाएगा, लेकिन Anupama इस चीज को भांप जाएगी। पिछले एपिसोड में आपको मैंने बताया था कि Anupama और वनराज पाखी को अधिक के खिलाफ शिकायत दर्ज करने के लिए कहते हैं। आज की शुरुआत भी वहीं से होगी। अधिक के खिलाफ शिकायत करने से पाखी मना कर देगी। वो कहेगी कि माना कि हमारे बीच सब कुछ सही नहीं चल रहा है, लेकिन इसका मतलब तो ये नहीं है कि हम दोनों एक दूसरे से प्यार नहीं करते। मैंने भी कई बार गुस्से में अधिक को बहुत कुछ कहा है, अधिक ने भी कर दिया तो कौन सी बड़ी बात हो गई, और अधिक ने ऐसा किया क्योंकि मेरी गलती थी, मैंने ही उसे उकसाया था। Anupama पाखी की बात नहीं मानेगी। वो उसे समझाने की कोशिश करेगी और कहेगी कि जब तेरे पापा गलत थे तब मैंने उन्हें छोड़ दिया था, लेकिन जिस रिश्ते में सम्मान ना हो, बराबरी ना हो, वो रिश्ता रिश्ता नहीं बल्कि जंजीर की तरह हो जाता है। हालांकि पाखी फिर भी नहीं समझने वाली, वो जिद पर अड़ी रहेगी। वो साफ-साफ कह देगी कि मुझे अपनी शादी बचानी है, आप लोग मेरी शादी तोड़ने की कोशिश बिल्कुल ना करें, ये मेरे और अधिक के बीच की बात है, हम दोनों संभाल लेंगे, प्लीज हम दोनों के मामले से दूर रहिए, बस खत्म। वहीं Anupama को गुस्सा आ जाएगा। वो पाखी को खड़ी खोटी सुनाएगी। वो कहेगी कि तुम जैसी पढ़ी लिखी लड़कियां जब ऐसा करती हैं तब हजारों लड़कियों की आवाज भी दब जाती है। Anupama के बाद वनराज और Anuj भी पाखी को समझाने की कोशिश करेंगे। वो कहेंगे कि यहां बात शिकायत करने की नहीं है, यहां बात तेरी सोच की है। भाभी कहेगी कि तू कब से गूंगी गुड़िया बन गई, हम सब तेरे से डरते हैं कि पता नहीं तू किस बात पर भड़क जाए, तेरी माँ से बदतमीजी करने के लिए तो तेरी जुबान बहुत चलती है, फिर आज क्या हुआ। हालांकि दोस्तों यहाँ पर मैं कहना चाहूंगा कि पाखी बहुत अच्छा कर रही है, क्योंकि दो लोगों के बीच में अगर कोई तीसरा आ जाता है, चाहे वो लड़की के माँ बाप ही क्यों नहीं है, तो रिश्ता खराब हो जाता है और बात कोर्ट कचहरी तक पहुंच जाती है और बाद में इसका खामियाजा पति और पत्नी दोनों को भुगतना पड़ता है। और पाखी इस बात को अच्छी तरीके से जानती है, इसलिए वो कह रही है कि ये हम दोनों के बीच का रिश्ता है, कोई बीच में ना आए। पाखी को देखकर बरखा अधिक को समझाएगी। वो अधिक को सबके सामने माफी मांगने के लिए कहेगी। पहले तो अधिक नखरे करेगा, लेकिन पाखी के सामने वो मगरमच्छ के आंसू बहाना शुरू कर देगा। Anupama और Anuj समझाएंगे कि अधिक नाटक कर रहा है और उसे पांच महीने की जेल भेजने की बात करेंगे। यहाँ पर दोस्तों पाखी सब कुछ सहते हुए भी अपने रिश्ते को बचाने की कोशिशें कर रही है, लेकिन अमूमन ये देखा जाता है कि लड़कियां छोटी-मोटी बातों पर अपने घर पर शिकायत लगा देती है और घर का मामला पुलिस और कोर्ट कचहरी तक पहुंच जाता है। ऐसे में रिश्ते का बर्बाद होना तय हो जाता है। भले ही यहाँ पर Anupama और Anuj और घर के बाकी के लोग पाखी को समझाने की कोशिश करेंगे, लेकिन, लेकिन पाखी बिल्कुल नहीं मानने वाली। लेकिन आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या पाखी सही कर रही है या फिर वो गलत कर रही है? क्योंकि जुल्म सहना भी अपने आप में एक अत्याचार होता है।
लेकिन जब बात रिश्ते की होती है तब बहुत कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ जाता है। आपको क्या लगता है इस, मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा, क्योंकि ये मुद्दा केवल टीवी सीरियल तक नहीं, आज आम लोगों के बीच भी इसी तरीके के मुद्दे देखे जा रहे हैं। इसीलिए आप अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कि इस तरीके की सिचुएशन में किस तरीके से बाहर निकला जा सकता है और कैसे एक रिश्ते को बचाया जा सकता है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। मिलता हूं नए वीडियो के साथ, ख्याल रखिएगा अपना। Stay tuned, good bye.